हमारे आज के मेहमान खुसूसी परवीन अयूब जी, राष्ट्रीय महासचिव पीस पार्टी, यहाँ के विधानसभा अध्यक्ष सद्दाम साहब, यहाँ के और पीस पार्टी के बहुत ही एक्टिव वर्कर्स हमारे हाशिम साहब उर्फ छोटू, रिजवान इमाद साहब, चंद्रकांत जी वर्मा, सिद्दीकी साहब, मंडल अध्यक्ष उस्मान साहब, जिला अध्यक्ष हमारे बड़े भाई इलियास भाई, और दूर दराज से आए हुए Mehmoodabad के इलाके से, फतेहपुर के इलाके से, गोड़ेचा और सिमरी के इलाकों से आए हुए लोग, इस मौके पे मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। ख़ास तौर से हमारी मोहतरमा परवीन अयूब साहिबा का, वो इतना लंबा सफ़र करके हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अयूब साहब के अमल पैरा होके यहाँ के आके ये ऐलान किया। मैं पीस पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अयूब साहब और पूरी बॉडी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि Mehmoodabad का प्रभारी मुझे बनाया जाए इस पार्टी का। और सच तो बात यह है कि जब मेरी मुलाकात पहली डॉक्टर अयूब साहब से हुई तो उनके दो जुमलों में मैं मुतासिर हो गया। मेरी तरह वो भी एक बड़े सर्जन, बल्कि मुझसे सीनियर मेरे बड़े भाई की तरह, जिनका नाम Guinness book of world record में हो, जिस शख्स ने एक दिन में 30 सर्जरी, 30 ऑपरेशन किए हो, ये काम आसान नहीं होता। कितने का ऑपरेशन डॉक्टर अयूब 6 मिनट में कर देते हैं, दुनिया का कोई सर्जन इस काम को आज तक कर नहीं पाया। दौलत की कोई कमी नहीं, उनका बड़ा बेटा IAS DM जो बनता है, दूसरा बेटा भी डॉक्टर है, उनकी अपनी फैक्ट्री है और हर तरह के ऐशो आराम। डॉक्टर साहब ने मुझसे कहा कि DrShakeel साहब, आप वाकई अगर अपनी कौम और मुल्क के लिए जज्बा रखते हैं तो फिर इसके लिए आपको एयर कंडीशन चैम्बर छोड़ के थोड़ा सा दूर दराज का सफ़र करना होगा, धूप और धूल बर्दाश्त करनी होगी, और अगर आप ये नहीं करते तो अपने कौम के पिछड़ेपन का शिकवा मत।
बस इस बात ने मुझे मुतासिर किया और मैंने उसी वक्त पीस पार्टी की मेंबरशिप अख्तियार की और मैंने कहा कि मैं आपके साथ मिल के काम करना चाहूँगा। और मैंने कहा कि ये मेरा इरादा कभी नहीं कि मैं आपसे इलेक्शन का टिकट मांगे आए और आप मुझे इलेक्शन लड़ाएं। कहने लगे कि ये पार्टी का फैसला होगा तो आप इलेक्शन भी लड़ेंगे। हम आप जैसे लोगों को पसंद करते हैं, बिलखुसूस मुसलमानों में ऐसे लोग आए, आगे बढ़ें और इस पार्टी को मजबूत करें। बस इन्हीं उनके चंद अल्फाज के साथ मैंने पार्टी को ज्वाइन किया और मैंने पार्टी का काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं खुद इस बात को महसूस कर रहा था कि हिंदुस्तान के
इसको पकड़ के ऐसे हल्के से खड़े रहो,
अक़लियती तबके के लोग, मुसलमानान हिंद,
ऐसे खड़े रहो जरा पास में धीरे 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 करना, एकदम धीरे धीरे।
दलित और पिछड़े वर्ग के लोग, पिछड़ों से मेरी मुराद ये है कि वो चाहे ब्राह्मण हो या क्षत्रिय हो या नीची जात वाला हो या ऊंची जात वाला, आरक्षण का आज तक का फायदा सिर्फ एक वर्ग खास को मिलता चला आया है और आरक्षण की बुनियाद पे वो डीएम और एसपी भी बनते हैं, डॉक्टर और सर्जन और मंत्री और मुख्यमंत्री भी बनते हैं। तो क्या उनको आज आरक्षण की जरूरत है? जो आदमी मंत्री है और मुख्यमंत्री है तो उसे आरक्षण की जरूरत है? एक गरीब ब्राह्मण जो गरीबी रेखा से नीचे जिंदगी गुजार रहा है, जिसे दो वक्त की रोटी के खाने का वक्त रोटी नहीं है, उसे आरक्षण क्या नहीं मिलना चाहिए?
थोड़ा आपके सामने जाना थोड़ा सा, बहुत धीरे धीरे करना, डॉक्टर साहब के सामने।
ये नाइंसाफी है। दफा 341 में संशोधन करके, जैसा कि अभी हमें हमारी राष्ट्रीय महासचिव ने बताया कि एक धोबी अगर वो हिंदू है तो वो दलित है, लेकिन वही धोबी अगर मुसलमान है तो वो दलित नहीं है, उसको आरक्षण नहीं मिल सकता। एक नाई जो हिंदू है और वही काम करता है वो आरक्षण का हकदार है, और वही नाई अगर मुसलमान होता है तो आरक्षण की लिस्ट से खारिज कर दिया जाता है। ये उसको इनाम मिलता है कि उसमें कलमा पढ़ लिया है, कलमा पढ़ने का उसको इनाम मिलता है। तो 1950 से लेकर आज तक की जो नाइंसाफी चली आ रही है, मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करता, हमारे डॉक्टर अयूब साहब सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करते, अक़लियतों में मुसलमान भी हैं, ईसाई भी हैं, जैन भी हैं और सिख भी आते हैं, दूसरे तबक़ात के लोग हैं, पिछड़े वर्ग में भी लोग हैं, गरीबी रेखा से नीचे। धर्म की बुनियाद पे हिंदुस्तान का कानून हिंदुस्तान का संविधान रिजर्वेशन की इजाजत नहीं देता।
इसलिए कि मुसलमानों में दलित कोई माना ही नहीं गया, चाहे वो धोबी हो या दर्जी हो या नाई हो, हिंदुस्तान का संविधान इस बुनियाद पे उसे दलित नहीं मानता और इसलिए उसका आरक्षण नहीं हो सकता।
अरे
मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं।
ठीक
हमारी मोहतरमा वज़ीर आला मायावती जी ने अभी सेंट्रल गवर्नमेंट से मांग की है कि मुसलमानों का रिजर्वेशन किया जाए, और भी लोगों के लिए उन्होंने रिजर्वेशन पे बात की है।
ठीक है, तुम बनाओ का तुम तुम पीछे रहो। कम से कम हाँ, जाइए पीछे जाइए।
ये बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। उनको मालूम है कि अगर गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट में मुसलमानों के रिजर्वेशन लागू करती है, अगले दिन उस रिजर्वेशन को अदालत खारिज कर देगी, जैसा कि आंध्र प्रदेश में हुआ है, मध्य प्रदेश में हुआ है, वेस्ट बंगाल में हो चुका है। वहाँ की हुकूमतों ने मुसलमानों का 5% का आरक्षण लागू किया, अगले दिन अदालत ने उसको ख़त्म कर दिया। क्यों? अदालत कहती है कि संविधान के हिसाब से मुसलमानों का रिजर्वेशन धर्म की बुनियाद पर नहीं हो सकता।
के अगेंस्ट कर रहे हो ना तो सही नहीं आ रहा है, सामने उस तरफ जाया करो।
तो उसके लिए आर्टिकल 341 जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का है, संविधान का है, जब तक उसमें तब्दीली न की जाए, जब तक उसमें संशोधन न किया जाए, तब तक मुसलमानों के या दूसरे अक़लियतों के रिजर्वेशन के रास्ते नहीं खुल सकते। इसलिए कि संविधान धर्म की बुनियाद पे। इसीलिए हमारे डॉक्टर साहब, ये बात बिल्कुल सही है, डॉक्टर साहब बहुत ही ईमानदार और संजीदा इंसान है, साफ सुथरे इंसान है। उनकी इसी साफ सुथरी छवि को देख के, साफ सुथरी पॉलिसियों को देख के लोग उनसे जुड़ते चले जा रहे हैं। इस नेक नियति और इखलास ही की वजह है कि ये 3 साल में ये कारवां इतना बढ़ गया है कि बड़ी पार्टियां खतरा महसूस करने लगी हैं और आज गठबंधन की बात करती हैं। कुछ लोग गठबंधन के बाद यहाँ तक कि कांग्रेस के कुछ लीडर्स आए, डॉक्टर अयूब ने साफ कह दिया कि जब तक रंगनाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट को लागू नहीं किया जाएगा, गठबंधन की कोई बात हो नहीं सकती। इसलिए कि रंगनाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट ये कहती है कि अक़लियतों को और दीगर तबक़ात को उनके हुकूक दिलाने के लिए आर्टिकल 341 में संशोधन किया जाए। 27% OBC का जो रिजर्वेशन है उसमें भी एक कोटा हिस्सा उनके लिए मुकर्रर किया जाए। तो ये मरकजी हुकूमत अगर हमारी चाहती है कि मुसलमान हिंद या दूसरी अक़लियतें और दूसरे तबक़ात के लोग उनका सपोर्ट करें, तो उसके लिए लाजिम होगा कि रंगनाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट को लागू करें। जब तक ऐसा नहीं हो सकता, जाहिर है कि लोग उनके साथ नहीं जुड़ेंगे। तो जाहिर मैं इस वक्त बहुत सारी लंबी चौड़ी तकरीर के मूड में नहीं हूँ।
और मैं सिर्फ शुक्रिया अदा करने के लिए खड़ा हुआ था। आज़ादी के बाद से मुसलमानों का आज तक ये हाल रहा है कि कभी वो कांग्रेस के पीछे लग जाता है और थोड़े दिन के बाद एहसास करता है कि इसने भी हमें धोखा दिया। कभी समाजवादी के साथ जाता है, फिर थोड़े दिन के बाद एहसास होता है कि नहीं, ये भी ऐसे लोगों से हाथ मिलाते हैं जो मुसलमानों के खून के प्यासे हैं। और कभी बसपा के साथ दौड़ता है थोड़ी दूर। एक शेर गालिब का मुझे याद आ रहा है और कि चलता हूँ थोड़ी दूर हर एक राह के साथ। एक राहगीर जा रहा है, कोई जा रहा है तो उसके पीछे मैं लग लिया। चलता हूँ थोड़ी दूर हर एक राह के साथ, पहचानता नहीं हूँ अभी राहबर को मैं। अजीज दोस्तों, हमें एक राहबर मिल गया है डॉक्टर अयूब की शक्ल में। हम सब पूरे मेहनत से, जफाकशी से, हिम्मत से और मेहनत से, इखलास से, नेक नियति से हम डॉक्टर अयूब का साथ देंगे, उनके हाथों को मजबूत करेंगे। डॉक्टर अयूब जिंदाबाद, पीस पार्टी जिंदाबाद। शुक्रिया।